Hello friends, welcome to the try for tyros. This is Gaurav Pandey. आज के इस वीडियो में हम हिंदी वर्णमाला से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। ये सभी प्रश्न CTET, UPTET जैसे एग्जामिनेशंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से लिए गए हैं और ये सारे प्रश्न आने वाले सभी टीचिंग एग्जामिनेशंस के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण हैं। मुख्य रूप से यह वीडियो CTET 2023 के एग्ज़ाम को ध्यान में रखते हुए बनाया जा रहा है। इसके अलावा ऐसे सारे एग्जामिनेशंस जिसमें हिंदी विषय पूछा जाता है, उन सभी एग्ज़ाम्स के लिए वर्णमाला से संबंधित ये सारे प्रश्न अत्यंत महत्वपूर्ण होंगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम हिंदी वर्णमाला से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं का अध्ययन करेंगे, उसके बाद वर्णमाला से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करेंगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जान लेना है कि वर्णमाला क्या होती है। जिस प्रकार फूलों की माला होती है और इसमें फूलों को एक निश्चित क्रम में व्यवस्थित किया जाता है, वैसे वर्णों की माला होती है और हम उसमें वर्णों को एक निश्चित समूह में उसको व्यवस्थित करते हैं। किसी भी लिपि के संकेतों या चिन्हों का क्रमबद्ध समूह या वर्णों का सुव्यवस्थित समूह, जिसे हम वर्णमाला कहते हैं। किसी भी हर एक भाषा की अपनी लिपि होती है और उस उस लिपि को दर्शाने के लिए कुछ एक संकेतों या चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। तो उन सभी चिन्हों या संकेतों का एक सुव्यवस्थित समूह जिसे हम वर्णमाला कहते हैं। किसी एक भाषा को लिखने के लिए प्रयुक्त मानक प्रतीकों के क्रमबद्ध समूह को वर्णमाला कहा जाता है। वर्णमाला के मुख्य रूप से दो भेद होते हैं, तीन भेद होते हैं, जिसमें हम स्वर, व्यंजन और आयोगवाह का अध्ययन करते हैं। स्वर ऐसे वर्ण होते हैं जो बिना किसी वर्णों की सहायता से बोले जाते हैं। इनका उच्चारण बिना किसी अवरोध के होता है। यह मुख्य रूप से स्वतंत्र होते हैं। इनका उच्चारण स्वतंत्रता पूर्वक होता है। यह बिना बिना किसी दूसरे वर्ण के सहायता से बोले जाते हैं। स्वर मुख्य रूप से चार प्रकार के होते हैं। स्वर को मुख्य रूप से चार भागों में डिवाइड किया गया है, जिसमें पहला है मात्रा के आधार पर, दूसरा है ओष्ठ आकृति के आधार पर, तीसरा है जिह्वा आकृति के आधार पर और चौथा है मुखाकृति के आधार पर। मात्रा के आधार पर स्वरों को मुख्य रूप से तीन भागों में डिवाइड किया गया है, जिसमें हर्ष, ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत स्वर को विभाजित किया गया है। स्वरों स्वरों में आ, छोटा आ, छोटी ई, छोटा ऊ और री, इसे हम ह्रस्व स्वर कहते हैं, जबकि बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा ऊ, ए, ऐ, ओ और औ, इन्हें दीर्घ स्वर कहा जाता है। इसके अलावा ओष्ठ आकृति के आधार पर स्वरों को मुख्य रूप से दो भागों में डिवाइड किया गया है, जिसे हम वृत्ताकार और अवृत्ताकार कहते हैं। वृत्ताकार स्वर ऐसे स्वर जिनके जिनका उच्चारण करते समय हमारे जो ओंठ की आकृति होती है वो वृत्त के आकार की होती है, उन्हें वृत्ताकार स्वर कहा जाता है। और ऐसे स्वर जिनका उच्चारण करते समय ओष्ठ की आकृति वृत्त के आकार की नहीं होती, उन्हें अवृत्ताकार स्वर कहा जाता है।
अवृत्ताकार स्वर के अंतर्गत छोटा आ, बड़ा आ, छोटी ई, बड़ी ई, री, ए और ए आते हैं, जबकि वृत्ताकार स्वर के अंतर्गत छोटा ऊ, बड़ा ऊ, ओ और औ ये स्वर वृत्ताकार स्वर के अंतर्गत आते हैं। इसके अलावा जिह्वा आकृति के आधार पर स्वर को मुख्य रूप से तीन भागों में डिवाइड किया गया है, जिसमें हम अग्र स्वर, मध्य स्वर एवं पश्च स्वर की बात करते हैं। अग्र स्वर के अंतर्गत छोटी ई, बड़ी ई, छोटी री, ए और ए आते हैं, जबकि मध्य स्वर के अंतर्गत छोटा आ और पश्च पश्च स्वर के अंतर्गत बड़ा आ, छोटा ऊ, बड़ा ऊ, ओ और औ स्वर आते हैं। इसके अलावा मुखाकृति के आधार पर स्वर को मुख्य रूप से चार भागों में डिवाइड किया गया है, जिसे हम संवृत, विवृत, अर्धसंवृत और अर्धविवृत के भागों में डिवाइड करते हैं। संवृत के अंतर्गत, संवृत स्वर के अंतर्गत छोटी ई, बड़ी ई, छोटी री, छोटा ऊ और बड़ा ऊ, विवृत के अंतर्गत बड़ा आ, अर्ध संवृत के अंतर्गत छोटा आ, ए और ओ आते हैं, जबकि अर्ध विवृत स्वर के अंतर्गत ए और औ स्वर आते हैं। अब हम बात करते हैं व्यंजन की। व्यंजन ऐसे स्वर होते हैं जिनका उच्चारण स्वतंत्रता पूर्वक नहीं होता, यह अपना एक अर्थ निकालने के लिए दूसरे वर्णों पर आश्रित होते हैं। स्वर वर्ण, ये व्यंजन ऐसे वर्ण होते हैं जो स्वर वर्णों पर आश्रित होते हैं। स्वर स्वर वर्णों की सहायता से उच्चारित होने वाले शब्द व्यंजन कहलाते हैं। व्यंजन को मुख्य रूप से दो भागों में डिवाइड किया गया है, जिसमें स्वर रहित व्यंजन और स्वर सहित व्यंजन आते हैं। स्वर रहित व्यंजन को शुद्ध व्यंजन, जबकि स्वर सहित व्यंजन को अशुद्ध बोल सकते हैं या पूर्ण बोल सकते हैं, पूर्ण व्यंजन कहते हैं। स्वर रहित व्यंजन में का जिसमें हलंत लगा होता है, हलंत का मतलब है कि उसमें कोई मात्रा किसी भी मतलब कोई भी वर्ण जिसमें हलंत लगा होता है वो यह दर्शाता है कि उस वर्ण में कोई मात्रा नहीं लगी है। तो जिस मात्रा, जिस वर्ण में कोई मात्रा नहीं लगी होती है उसे हम स्वर रहित व्यंजन कहते हैं, जबकि ऐसे वर्ण जिसमें कोई मात्रा लगी होती है उसे हम स्वर सहित व्यंजन कहते हैं। स्पर्श व्यंजन या वर, स्पर्श व्यंजन या वर्गीय व्यंजन, ऐसे व्यंजन जिनका उच्चारण करते समय हमारे कंठ से निकलने वाली प्राणवायु हमारे किसी न किसी उच्चारण स्थान को स्पर्श करती है, उन्हें स्पर्श व्यंजन या वर्गीय व्यंजन कहते हैं। स्पर्श स्पर्श या वर्गीय व्यंजन को क से लेकर माँ तक के वर्ग में डिवाइड किया गया है, उसमें विभाजित किया गया है। इसके अंतर्गत का वर्ग, चा वर्ग, टा वर्ग, ता वर्ग, पा वर्ग तथा उत्क्षिप्त व्यंजन जिसमें ढा और अड़ा आते हैं।
इसके अंतर्गत देखिए का वर्ग में क ख ग घ अंगा, चा वर्ग में च छ ज झ ञ, टा वर्ग में ट ठ ड ढ ड़, ता वर्ग में त थ द ध न, पा वर्ग में प फ ब भ म और उत्क्षिप्त उत्क्षिप्त व्यंजन में ड़ और ढ आते हैं। इसके अंतर इसके अलावा पंचम वर्ण जिसे हम नासिक वर्ण भी कहते हैं या इन्हें अनुनासिक वर्ण भी बोलते हैं। अनुनासिक मतलब होता है अनु प्लस नासिक, मतलब ऐसा ऐसे वर्ण जिनके उच्चारण में हमारे जिनके उच्चारण जिनका उच्चारण हमारे नासिका के पिछले वाले हिस्से से होता है उन्हें अनुनासिक वर्ण कहते हैं, जैसे अंगा, इया, अड़ा, ना तथा मा। इसके अलावा उत्क्षिप्त व्यंजन, उत्क्षिप्त व्यंजन ऐसे व्यंजन होते हैं जिनका उच्च जिनके उच्चारण में जिह्वा की नोक झटके से नीचे की तरफ गिरती है, उन्हें उत्क्षिप्त व्यंजन कहते हैं, जैसे ड़ा और ढा। इसके अलावा अल्प प्राण और महाप्राण के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। अल्प प्राण ऐसे वर्ण जिन्हें या जिनका उच्चारण करने में बहुत कम वायु का प्रयोग होता है या जिनके उच्चारण जिनका उच्चारण बहुत कम वायु प्रवाह के साथ होता है उन्हें अल्प प्राण कहते हैं। प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा वर्ण अल्प प्राण होता है, जबकि ऐसे वर्ण जिनके उच्चारण में वायु की अत्यधिक मात्रा लगती है या मुख मुख से वायु की अधिक मात्रा निकलती है उन्हें महाप्राण वर्ण कहा जाता है, महाप्रा महाप्राण कहा जाता है। और प्रत्येक वर्ग के दूसरे और चौथे व्यंजन महाप्राण कहलाते हैं। इस प्रकार अल्प प्राण व्यंजनों की संख्या पंद्रह हुई और महाप्राण व्यंजनों की संख्या दस हुई। इसके अलावा अल्प प्राण में य, र, ला, वा को भी रखा जाता है, जो जिन्हें अंतस्थ व्यंजन भी कहते हैं, और महाप्राण के अंतर्गत स, ख, श, ह इनको भी रखा जाता है, जिन्हें ऊष्म व्यंजन कहा जाता है। आइए अब सघोष और अघोष के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं कर लेते हैं। ऐसे वर्ण जिनके उच्चारण में गले के कंपन से एक गूंज उत्पन्न होती है उन्हें हम सघोष तथा ऐसे वर्ण जिनके उच्चारण में गले के कम गले में कोई कंपन नहीं होता उन्हें हम अघोष वर्ण कहते हैं। प्रत्येक वर्ग का प्रथम और द्वितीय वर्ण तथा स, श, श, ह ये अघोष व्यंजन कहलाते हैं, जबकि प्रत्येक वर्ग का दूसरा, तीसरा और चौथा वर्ण और ड़ा, ढ, ज, य, र, ल, व यह सभी सघोष व्यंजन कहलाते हैं। इसके अलावा अंतस्थ व्यंजन ऐसे व्यंजन जिनका उच्चारण ऐसे व्यंजन जिनका जिनका उच्चारण वर्णमाला के बीच में स्वरों एवं व्यंजनों के बीच में होता है उन्हें हम अंतस्थ व्यंजन कहते हैं, जैसे य, र, ला, वा। य, र, ला, वा को अर्धस्वर भी कहा जाता है। इसके अलावा ऊष्म व्यंजन ऐसे व्यंजन जिनके उच्चारण करते समय वायु किसी विशेष स्थान से रगड़ खाते हुए निकलती है, जिससे हमारे मुख में एक ऊष्मा उत्पन्न होती है, इसलिए हम ऐसे व्यंजनों को ऊष्मीय व्यंजन कहते हैं, जिसे हम जिसमें स, ख, स, ख, स और ह को ऊष्म व्यंजन के अंतर्गत रखा गया है। इसके अलावा संयुक्त व्यंजन ऐसे व्यंजन जो एक स्वर रहित और स्वर सहित व्यंजनों के संयोग से बनते हैं उन्हें हम संयुक्त व्यंजन कहते हैं। इसके अंतर्गत छ, त्र, ज्ञ और स्रा को रखा गया है। छ एक ऐसा संयुक्त व्यंजन है जो हलंत लगे का तथा ख ख के साथ होता है। इसके अंतर्गत इसके अंतर्गत का जो कि स्वर रहित है, जबकि ख या स्वर सहित है। इसके अलावा त्रा त्रा एक ऐसा संयुक्त व्यंजन है जो हलंत लगे ता तथा रा से मिलकर बना हुआ होता है और यहाँ पे हलंत लगा ता जो स्वर रहित व्यंजन है और रा स्वर सहित व्यंजन है। इसी प्रकार ज्ञा जो कि स्वर रहित जा से और इया से मिलकर बना होता है और श्रा जो कि स्वर रहित श और रा से मिलकर बना होता है। इसके अलावा पार्श्विक व्यंजन पार्श्विक व्यंजन ऐसे व्यंजन होते हैं जिनके जिनके उच्चारण के समय हमारे जिह्वा के दोनों तरफ से प्राणवायु निकलती है, उन्हें हम पार्श्विक व्यंजन कहते हैं और पार्श्विक व्यंजन के अंतर्गत ला वर्ण को रखा गया है। इसके अलावा लुंठित व्यंजन ऐसे व्यंजन जिनके उच्चारण के समय जिह्वा में कंपन उत्पन्न होता है, उन्हें हम लुंठित व्यंजन कहते हैं। इन्हें प्रकंपित व्यंजन भी कहा जाता है। ऐसे व्यंजन जिनके उच्चारण में हमारे जिह्वा में एक कंपन उत्पन्न होता है, उन्हें लुंठित व्यंजन कहा जाता है। इसके अंतर्गत रा को रखा गया है। अब आइए प्रश्नों के प्रश्नों का अध्ययन कर लेते हैं। इसमें हमने बीस क्वेश्चन लिया है और आइए हम बीस प्रश्नों का उसकी प्रैक्टिस करते हैं और उसके माध्यम से जो ऑप्शन आएंगे हम उसके बारे में भी आपसे बात करेंगे, उसका भी अध्ययन करते रहेंगे। पहला क्वेश्चन है, दांत और जीभ के स्पर्श से बोले जाने वाले वर्ण को क्या कहते हैं? दांत और जीभ के स्पर्श से बोले जाने वाले वर्ण को क्या कहा जाता है? पहला ऑप्शन है दंत्य, दूसरा ऑप्शन है मूर्धन्य, तीसरा ऑप्शन है दंतोष्ठ और चौथा ऑप्शन है कंठोष्ठ। इसका सही उत्तर है दंत्य। ऐसे वर्ण जिनके उच्चारण में हमारे दांत और जिह्वा दोनों का दोनों के स्पर्श से इसका उच्चारण होता है, उन उच्चारणों को दंत्य दंत वर्ण कहा गया है। और मूर्धन्य ऐसे वर्ण होते हैं जिनके उच्चारण में हमारी जीवा हमारे तालु और दंत के बीच वाले स्थान को, जिसे हम मूर्धा कहते हैं, उसे स्पर्श कहती करती है, इसे हम मूर्धन्य वर्ण कहते हैं। दंतोष्ठ ऐसे वर्ण होते हैं जिनके उच्चारण में हमारे दांत दांत और हमारे ओष्ठ दोनों का स्पर्श होता है, जैसे वा, ये क्या है, एक दंतोष्ठ वर्ण है। और कंठोष्ठ ऐसे वर्ण होते हैं जिनके उच्चारण में हमारे कंठ और हमारे होंठ दोनों का प्रयोग होता है, उन्हें हम कंठोष्ठ वर्ण कहते हैं। कंठोष्ठ वर्ण के अंतर्गत ओ, जैसे ओ और औ, इनका उच्चारण कंठोष्ठ वर्णों के, इन्हें कंठोष्ठ वर्णों के अंतर्गत रखा गया है। आज का हमारा दूसरा प्रश्न है, ऊष्म वर्ण कौन सा है? ऊष्म वर्ण ऐसे वर्ण होते हैं जिनके उच्चारण में वायु किसी हमारे हमारे मुख के किसी विशेष स्थान से रगड़ खाते हुए बाहर निकलती है और उष्मा उत्पन्न करती है, उसे हम ऊष्म वर्ण कहते हैं।
इसमें हमारा पहला ऑप्शन है या, दूसरा ऑप्शन है था, तीसरा ऑप्शन है चा और चौथा ऑप्शन है सा, जिसमें ये चौथा ऑप्शन शा, जिसे हम ऊष्म वर्ण कहते हैं। इसके अलावा या या एक अंतस्थ व्यंजन है। आज का दो तीसरा प्रश्न है, प्लुत स्वर कौन से हैं? ओम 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 और ओम। इसके, इसमें प्लुत स्वर ऐसे स्वर होते हैं जिनके उच्चारण में ह्रस्व स्वर के तुलना में तीन गुना ज़्यादा समय लगता है, उन्हें हम प्लुत स्वर कहते हैं। और इसमें हमारा तीसरा ऑप्शन ओम, यह एक प्लुत स्वर है। आज का हमारा चौथा प्रश्न है, निम्न में से कौन सा प्रकंपित वर्ण है? ऐसे वर्ण जिनके उच्चारण में हमारे जिह्वा में कंपन उत्पन्न होता है, उन्हें हम प्रकंपित वर्ण कहते हैं। इसके अलावा इन्हें लुंठित वर्ण भी कहा जाता है। तो हमारा जो पहला ऑप्शन है रा, यह एक प्रकंपित वर्ण है। इसके अलावा या, व, ला तथा रा, यह सभी अंतस्थ वर्ण के अंतर्गत भी आते हैं। इन्हें अर्धस्वर भी कहा जाता है। लेकिन इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह पहला ऑप्शन रा सही है। आज का हमारा पांचवा पांचवा प्रश्न है, निम्न में से कौन सा वर्ण संयुक्त व्यंजन माना जाता है? ऑप्शंस हैं था, श, ढ और ज्ञा। इसमें से हमारा चौथा ऑप्शन ज्ञा, इसे हम संयुक्त व्यंजन कहते हैं। संयुक्त व्यंजन ऐसे व्यंजन होते हैं जो स्वर रहित और स्वर सहित व्यंजनों के संयोग से बनते हैं। इसके अंतर्गत छ, त्र, ज्ञा और श्रा को रखा गया है। तो इसमें हमारा जो ऑप्शन ज्ञा है यह एक संयुक्त व्यंजन है। इसके अलावा श एक ऊष्म व्यंजन है तथा ये ढ़ जिसे हम उत्क्षिप्त व्यंजन कहते हैं। उत्क्षिप्त व्यंजन ऐसे व्यंजन होते हैं जिनके उच्चारण में जिह्वा के जिह्वा की एक नोक जो है वो झटके के साथ नीचे की ओर गिरती है। आज का हमारा छठवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा महाप्राण वर्ण है? महाप्राण वर्ण ऐसे वर्ण होते हैं जिनके उच्चारण में वायु की अधिक मात्रा निकलती है, उन्हें हम महाप्राण वर्ण कहते हैं। प्रत्येक वर्ग का प्रत्येक वर्ग का दूसरा और चौथा वर्ण महाप्राण वर्ण होता है। इसके अलावा श, ख, सा और ह को महाप्राण के अंतर्गत रखा गया है। हमारे ऑप्शन हैं ग, ज, था तथा ता। इसमें से अगर हम देखें तो ग यह का वर्ग का तीसरा वर्ण है, जबकि ज ये चा वर्ग का तीसरा वर्ण है और था यह ता वर्ग का दूसरा वर्ण है। इसीलिए हमारा तीसरा ऑप्शन था यह एक महाप्राण वर्ण है। तो इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन था इसका सही उत्तर है। आज का हमारा सतवां प्रश्न है, मुखावयवों के निकट आने के संघर्ष के पश्चात प्रकट होने वाली ध्वनि कौन सी ध्वनि है? कौन सी है? मुखावयवों के निकट आने से संघर्ष के पश्चात प्रकट होने वाली ध्वनि कौन सी है? पहला ऑप्शन है स्पर्श, दूसरा ऑप्शन है वर्ष, तीसरा ऑप्शन है ऊष्म और चौथा ऑप्शन है अंतस्थ। तो इसका सही उत्तर है स्पर्श। हमारे मुख मुख के जो अवयव हैं उनके संघर्ष के पश्चात जब कोई ध्वनि उत्पन्न होती है तो उन्हें हम स्पर्श व्यंजन कहते हैं।
इसके अलावा वर्ष व्यंजन, वर्ष ऐसे व्यंजन होते हैं जिनका उच्चारण करते समय जिह्वा को ऊपर के वर्त से छुआ जाता है। इसके अंतर्गत ना, रा, ला और वा को रखा गया है। इसके अलावा हमारा तीसरा ऑप्शन ऊष्म। ऊष्म ऐसे व्यंजन होते हैं जिनके उच्चारण में जिनके जिनके उच्चारण में हमारे जो हमारी जो प्राण वायु निकलती है हमारे मुख के किसी एक विशेष स्थान से रगड़ के साथ उत्पन्न होती है। अंतस्थ व्यंजन ऐसे व्यंजन होते हैं जिनका जिन्हें स्वर और व्यंजन के बीच में रखा गया है, इन्हें अर्धस्वर भी कहा जाता है। अंतस्थ व्यंजन के अंतर्गत या, रा, ला, वा तथा ऊष्म व्यंजन व्यंजन के अंतर्गत श, ख, सा, हा को रखा गया है। आज का हमारा आठवां प्रश्न है, निम्न में से खा क्या है? ऑप्शन है अघोष व्यंजन, दूसरा ऑप्शन है अल्प प्राण व्यंजन, तीसरा ऑप्शन है विवृत और चौथा ऑप्शन है वर्त्स व्यंजन। अघोष व्यंजन ऐसे व्यंजन होते हैं जिनके उच्चारण में हमारे गले से कोई कंपन नहीं होता, जबकि अल्प प्राण ऐसे व्यंजन होते हैं जिनके उच्चारण में बहुत जिनका उच्चारण बहुत कम प्राणवायु के साथ होता है, जबकि वर्त्स व्यंजन ऐसे व्यंजन होते हैं जिनका उच्चारण करते समय जिह्वा ऊपर के वर्त्स को टच करती है, उसको स्पर्श करती है। तो हमारा खा खा है, खा जो एक अघोष व्यंजन है, इसलिए हमारा पहला ऑप्शन का अघोष व्यंजन यह इस प्रश्न का सही उत्तर है। अल्प प्राण के अंतर्गत सभी वर्ग के पहले, तीसरे और पांचवें वर्ण आते हैं तथा इसके इसके अलावा या, रा, ला, वा को भी अल्प प्राण के अंतर्गत रखा गया है, जबकि वर्त्स व्यंजन के अंतर्गत ना, रा, ला और वा को रखा गया है। आज का हमारा नौवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा ऊष्म महाप्राण वर्ण है? ऑप्शन है खा, टा, चा और खा। इस प्रश्न का सही उत्तर है चौथा ऑप्शन खा। खा एक ऊष्म महाप्राण व्यंजन है, महाप्राण वर्ण है। आज का हमारा दसवां प्रश्न है, हिंदी शब्दकोश में पहले आने वाला शब्द कौन सा है? पहला ऑप्शन है वक्त, दूसरा ऑप्शन है वक्र, तीसरा ऑप्शन है वरक और चौथा ऑप्शन है वर्क। यहाँ पे जो पहला वर्ण है वक्त, या हिंदी शब्दकोश में इन सभी ऑप्शनों में सबसे पहले आएगा, क्योंकि वक्र में व और का यहाँ पे, क्योंकि अगर हम यहाँ पर वक्र का वर्ण विन्यास करें तो पहले व आएगा, फिर हलंत लगा का, जिसे हम स्वर रहित का कहते हैं, का आएगा, उसके बाद र आएगा। जबकि वहीं पर अगर हम वरक का वर्ण विन्यास करें तो यहाँ पे व के बाद र आ रहा है, जो कि का के बाद आता है। और वर्ग अगर वर्ण विन्यास करें वर्ग का, तो व में इसमें पहले व आएगा, फिर हलंत लगा का आएगा, फिर उसके बाद रा आएगा। तो इस तरह हिंदी शब्दकोश में सबसे पहले वक्त आएगा, जो कि हमारे पहले ऑप्शन में है।
आज का हमारा ग्यारहवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा व्यंजन टा वर्ग का है? ऑप्शंस हैं डा, मा, चा और पा। इसका सही उत्तर है डा। टा वर्ग में टा, ठा, डा, ढा, ड़ा को रखा गया है, जबकि माँ पा वर्ग का वर्ण है, व्यंजन है, और चा चा वर्ग का पहला व्यंजन है और पा यह पर पा वर्ग का पहला व्यंजन है। आज का हमारा बारहवां प्रश्न है, भाषा का विकास निम्न में से किससे होता है? ऑप्शन है ध्वनि, शब्द, अर्थ और वाक्य। तो इस प्रश्न का पहला ऑप्शन ध्वनि, जो कि भाषा के विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, तो इसलिए इसका पहला ऑप्शन ध्वनि है। ध्वनि इसका सही उत्तर है। किसी भी भाषा का विकास ध्वनि के ध्वनि से होता है। आज का हमारा तेरहवां प्रश्न है, का हलंत लगा का या इसे हम स्वर रहित का बोलेंगे और ख के योग से कौन सा संयुक्त वर्ण बनता है? पहला ऑप्शन है छ, दूसरा है त्रा, तीसरा ऑप्शन है ज्ञा और चौथा ऑप्शन है री। इसमें हलन स्वर रहित का और ख के साथ छ, छतरी वाला छ, इसका इसका निर्माण होता है। तो यहाँ पर इसका पहला ऑप्शन छ सही उत्तर है, जबकि त्रा या ता स्वर रहित ता और रा के संयोग से बनता है, जबकि ज्ञा स्वर रहित जा और इया के मेल से बनता है। आज का हमारा चौदहवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा अर्धस्वर है? अर्धस्वर ऐसे स्वर होते हैं जिन्हें स्वर और व्यंजन के बीच में रखा गया है, इन्हें इन्हें अंतस्थ व्यंजन भी कहते हैं। इसके अंतर्गत या और वा को रख, या रा ला वा को रखा गया है। हमारे पहले ऑप्शन में या और वा है, जो कि इस प्रश्न का सही उत्तर है। इसके अलावा री री, ई, उ, री, श ये अर्धस्वर नहीं आते, नहीं होते, जबकि या और वा या अर्धस्वर के अंतर्गत आते हैं। आज का हमारा पंद्रहवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा वर्ण स्पर्श संघर्षी है? पहला ऑप्शन है झा, दूसरा ऑप्शन है शा, तीसरा ऑप्शन है हा और चौथा ऑप्शन है छा। तो हम स्पर्श संघर्षी व्यंजन ऐसे व्यंजन होते हैं जिनके उच्चारण में स्पर्श का समय अपेक्षाकृत अधिक होता है। इसके अंतर्गत च, छा, जा और झा को रखा गया है। इस प्रकार इस प्रश्न का पहला ऑप्शन जो कि झा है, यही इसका सही उत्तर होगा। इसके अलावा शा एक ऊष्म व्यंजन है और या हा हा को हा को भी ऊष्म व्यंजन के अंतर्गत रखा गया है, जबकि छा यह एक संयुक्त व्यंजन है। आज का हमारा सोलहवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा अर्धस्वर है? तो अभी पिछले क्वेश्चन में मैंने अध्ययन किया था, उसमें पढ़ा है कि य, र, ला, वा इन्हें अर्धस्वर कहते हैं। इस प्रकार इस प्रश्न का जो पहला ऑप्शन वा है, यह एक अर्धस्वर है। आज का हमारा सत्रहवां प्रश्न है, हिंदी में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी है? पहला ऑप्शन है ग्यारह, दूसरा ऑप्शन है बारह, तीसरा ऑप्शन है अड़तालीस और चौथा ऑप्शन है बावन।
हिंदी हिंदी भाषा में मूलतः वर्णों की संख्या बावन है। इस प्रकार इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन जो चौथा है बावन, वह इस प्रश्न का सही उत्तर है। हिंदी वर्णमाला के अंतर ग्यारह स्वर, पच्चीस स्पर्श व्यंजन, चार अंतस्थ व्यंजन, चार ऊष्म व्यंजन, चार संयुक्त व्यंजन और दो उत्क्षिप्त व्यंजन तथा दो आयोगवाह व्यंजन को रखा गया है। अगर इन सभी को जोड़ें और इनका हम सम करें तो 52 या बावन आता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि हिंदी भाषा में मूलतः बावन वर्ण आते हैं। आज का हमारा अठारहवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा काकल्य वर्ण है? काकल्य वर्ण ऐसे वर्ण होते हैं जिनका उच्चारण मुख्य रूप से कंठ द्वार के द्वारा होता है। इसके अंतर्गत ला को रखा गया है। तो इस प्रश्न का जो चौथा ऑप्शन ला है वह एक काकल्य वर्ण है। इसके अलावा या और वा या अंतस्थ व्यंजन या अर्धस्वर है। और हमारा आज का उन्नीसवां प्रश्न है, भाषा की सार्थक न्यूनतम इकाई कौन सी है? पहला ऑप्शन है ध्वनि, दूसरा ऑप्शन है शब्द, तीसरा ऑप्शन है वाक्य और चौथा ऑप्शन है उपवाक्य। इस प्रश्न का पहला ऑप्शन ध्वनि, जो कि इसका सही उत्तर है, ध्वनि को भाषा की सार्थक न्यूनतम इकाई कहा जाता है, जबकि शब्द वर्णों का एक ऐसा समूह वर्णों का एक सार्थक समूह होता है और वाक्य शब्दों का एक सार्थक समूह होता है। आज का हमारा बीसवां प्रश्न है, जो कि इस श्रृंखला का अंतिम प्रश्न है, निम्न में से कौन सा शब्द अमात्रिक है? अमात्रिक शब्द ऐसे शब्द होते हैं जिनमें कोई भी मात्रा का प्रयोग नहीं होता। तो इसमें कारखाना, अमिताभ, बड़बड़ाना और कलरव, इन चारों ऑप्शन को देखने के बाद खुद ही समझ में आ रहा है कि ऑप्शन घ जिसमें कलरव को रखा गया है, ये एक ऐसा शब्द है जिसमें किसी भी मात्रा का प्रयोग नहीं हुआ है। तो हम कह सकते हैं कि ऑप्शन फोर या ऑप्शन जो चौथा है यह इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। तो आज की वीडियो में मैंने वर्णमाला का अध्ययन किया और उससे संबंधित 20 क्वेश्चनों का की प्रैक्टिस की है, जो कि आने वाले सभी एग्जामिनेशंस के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है।
तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करिएगा और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके अपने दोस्तों के पास शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।